Rajwant Singh Mohali, property Gurukul channel में आपका बहुत बहुत स्वागत। आज का टॉपिक फिर जीरो टू हीरो सेगमेंट में है मिस्टर SS Dhaliwal. ये SS Dhaliwal MP के रहने वाले हैं और मेरे साथ 2004 या 5 से जुड़े हुए हैं। पहले सिर्फ खेती करते थे बंदा, और खेती करते करते मेरे साथ कोई थोड़ा सा मेरे साथ बात करने शुरू हो गई और मैं इनके शहर में गया। इनका मैं शहर इसलिए नहीं नाम लेना चाहता क्योंकि इस बंदे ने तरक्की ही इतनी ज़्यादा की है कि ये लोगों की नज़रों में नहीं अब आना चाहता। तो अब इसके शहर में गया, वहाँ रुका मैं, विजन पैलेस होटल का नाम मैं बता देता हूँ, विजन पैलेस है। तो वहाँ रुका, 3 दिन 4 दिन के लिए रुका, फिर गया, बाई एयर जाता था, फिर रुकता था और इसके साथ मेरी बातचीत होती रहती थी। जब मैं 2007 में राजस्थान में काम शुरू किया तो ये बंदा मेरे को से कांटेक्ट करा के वीर जी मैं आपके साथ काम करना चाहता हूँ। मैंने कहा आजा भाई, कोई बात नहीं यार। और he was a salaried person at that time. 2007 में मेरे पास ये काम करता था और इसके बदले में सैलरी लेता था। अब यहाँ सैलरी लेता तो बताने वाली बात क्या हो गई? बताने वाली बात यह है, जीरो टू हीरो का सफर तय किया इस बंदे ने। ये बंदा सैलरी लेता था और सारे टेक्निकल काम मैं खुद देखता था। पहले ज़मीन नापनी, ज़मीन का देखना, ज़मीन के कागज पत्तर, ज़मीन किसी को प्लॉट नाप के देना, किसी का कुछ और डेवलपमेंट करके देनी। जिस दिन से इस बंदे ने मेरे को ज्वाइन किया धालीवाल ने, उस दिन के बाद इसने मेरा सारा काम ही छुड़ा दिया यार। मैं अपने लिए मानता हूं, मैं आप ये काम करता रहूं भी, जब मैं एम्प्लाई रहा हूं तो मैंने अपने एम्प्लॉयर को काम नहीं करने दिया। क्यों? क्योंकि मैं उसको साबित करना चाहता था कि मेरे बिना तुम्हारा गुजारा नहीं है। और जब मैं एम्प्लॉयर बना तो अपने एम्प्लॉइज को इतनी सहूलत दी कि वो उनको ये एहसास हो जाए कि हम सरदार जी को छोड़ के आगे जाके हम इतना बढ़िया नहीं रह सकते किसी तरीके से। तो ये काम इसने करके दिखाया। 2007 में जब वहाँ काम शुरू किया तो एक एक चीज इसने अपने हाथ से हैंडल किया। क्या प्लॉट नापना, क्या प्लॉट का गुणिया 90 डिग्री में निकालना, क्या कागज देखने, क्या रजिस्ट्री करवाने जाना, क्या कोई एग्रीमेंट करना, क्या किसी पार्टी के साथ कोई थोड़ा विवाद हो गया उसको हैंडल नहीं हो रहा तो उस बंदे को हैंडल करना, बड़े तरीके से, कोई झगड़ा नहीं होने दिया इस बंदे ने। और एक एक चीज नापता गया।
मज़े की बात ये, इसको कुछ नहीं आता था और इसने YouTube के ऊपर किसी पाकिस्तानी बंदे को फॉलो करके ऑटो कैड सीख लिया, नक्शा बनाना सीख लिया, जो कि Real Estate के बीच में रीढ़ की हड्डी माना जाता है। कोई भी डेवलपर, प्रमोटर, इन्वेस्टर जिसको नक्शा बनाना आ गया तो ये समझो वो आदमी छा गया। नक्शा बनाना आ गया और छा गया। तो ये आदमी ने ऑटो कैड सीख के नक्शे बनाने सीखे, आप कॉलोनियों का काम किया, अपनी कॉलोनियाँ बनाई महाराष्ट्र उसमें मध्य प्रदेश में, और सारे नक्शे इसने आप बनाए। मेरे को फ़ोन करके भी बताता था, फिर भी कहीं फंस जाता था, कहीं और कोई प्रॉब्लम आती थी तो मेरे को सुबह 7 बजे 8 बजे फ़ोन करना, टाइम लेके मेरे से बात करनी कि वीर जी ऐसे ऐसे इसमें प्रॉब्लम आ रही, कैसे करें। तो इस बंदे की डेडिकेशन देख के मैंने इसको कभी जवाब नहीं दिया कि जो इसको जहाँ भी प्रॉब्लम आती थी यो मैं यहाँ बैठ के कर सकता हूँ। मेरा और इसका कम से कम 1500 किलोमीटर का फ़र्क होगा। जो मैं यहाँ बैठ के कर सकता हूँ यहाँ बैठ के भी किया। और यदि इसको प्रॉब्लम आई कि वीर जी आपको आना पड़ेगा, तो आप यकीन करें मैं 1500 किलोमीटर जाके भी इसकी समस्या का समाधान किया मैंने। ये बताने का मकसद मेरा यही है दोस्तों, यदि ये बंदा कर सकता है, जो बंदा सिर्फ सैलरीड पर्सन था, 10-12 हज़ार रुपये सैलरी लेने वाला बंदा था, ये आज करोड़ों में आ सकता है, तो तुम क्यों नहीं आ सकते यार? डेफिनेटली आ सकते हो, सिर्फ सोच बदल लो। एम्प्लॉई नहीं बनना। यदि आप एम्प्लॉई बन रहे हो तो ये समझो कि मैं कंपनी का मालिक हूं इसका। यदि आपकी सोच मालिकों जैसी हो जाएगी तो ऊपर वाला मालिक आपको मालिक बना के छोड़ेगा। इस बात का आपने ध्यान रखना है। जब कोई आदमी सच्ची नीयत से काम करता है, किसी कंपनी में काम करता है, अपना समझ के काम करता है, तो डेफिनेटली ऊपर वाला उसको मालिक बना के छोड़ता है। ये इस आदमी की एग्जाम्पल है मेरे सामने, मैंने इसको यहां से यहां तक आते देखा है। क्या डेडिकेशन है बंदे की यार। आप बात करके देखो, हर बात का जवाब देगा आपको। पहले पहले नहीं पता था, कॉन्फिडेंस नहीं था, लोगों को डील नहीं करना आता था, जमीन नापनी नहीं आती थी, प्लॉट नापने नहीं आते थे, कागज देखने नहीं आते थे, लेकिन एक एक करके सीखता चला गया। और सीखने के बाद आज मेरी नज़रों में वो मेरा हीरो है, वो जीरो से हीरो। मैं ऐसे जीरो से हीरो वाले बंदे पैदा कर रहा हूं, मैं प्रोड्यूस करना चाहता हूं मैक्सिमम यार, ताकि मैं इंडिया को बदल सकूं यार। मैं इंडिया को बदलना चाहता हूं, मैं समाज को बदलना चाहता हूं। तो ये जीरो टू हीरो जो आदमी आ जाएंगे, जो अपने आप को बदलेंगे, यदि हमारी कल को संख्या बढ़ जाती है, हम जीरो से हीरो वाले बंदे ज़्यादा हो जाते हैं, तो डेफिनेटली हम इंडिया को बदल के छोड़ेंगे। आज के लिए इतना ही। बहुत जल्द एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने होऊंगा। तब तक आप सीखते जाएं, पढ़ते जाएं, धालीवाल की तरह आगे बढ़ते जाएं। Thank you very much.